तो इस प्रकार हमें हलके हाथों से रूट्स को मिट्टी से अलग करना है ध्यान रखें कि रूट्स हमारी डैमेज नहीं होनी चाहिए तो कैसे करना है देखते हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल टेकनिकल गार्णिंग विद अभी में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गुलाब के पौधे की गंबले को कैसे चेंज करें रिपॉर्ट करते समय किन किन सावधानियों को हमें बरतना चाहिए क्या खास ख्याल रखने चाहिए कैसे पौधे को गंबले में निकाल कर फिर उसे रूट माउंड से बचाएं रिपॉर्ट करें तो आई ये पूरे डिटेल में बात करते हैं स्वागत है आप सभी का मेरे नए वीडियो में दोस्तों ये मेरा गुलाब का पौधा है देखिए इसमें फ्लाउर्स आतो रहे थे पर वो पूरी तरह से खिल नहीं पा रहे थे तो इसको मैंने रिपॉर्ट करने आप ऐसला है क्योंकि करीब तीन साल पहले से लगा हुआ इस गंबले में तो इसमें रूट बांड बहुत ज़्यादा हो गई है इस वज़े से इसकी ग्रोथ नेचरल तरीके से हो नहीं पा रही है तो इसकी कांट शाट हम करते रहते हैं इसको रिपॉर्टिंग करने से पहले जो सबसे ज़रूरी चीज है आपको कम से कम दो दिन पहले से इसमें वाटरिंग करना बंद कर देना है मिट्टी पूरी तरसर ड्राइ होनी चाहिए तो कि अगर मिट्टी ड्राइ नहीं होगी तो वो गंबले को भी मिट्टी छोड़े तो आप उसको फिर हलके हलके हाथों से मिट्टी निकालने कोजिस कीजिए और फिर पौधे को आप उपर की तरफ पकड़के उठाते हैं तो पूरी मिट्टी सहीद पौधा बाहर निकल जाएगा गंबले से अब देखिए मैंने साइट साइट से थोड़ी-थोड़ी मिट् के साइट किसी प्रकार की कोई डैमेज पौधे में ना आए है हलके हाथों से हमने बाहर निकालने कोजिस की और पौधा निकलाया अब इसमें देखिए आप रूट बांड कितनी जादा है इसकी रूट्स पूरी मिट्टी में चारों तरफ से फैल के कवर कर ली अब रूट साउधानी के साथ रूट्स से मिट्टी को हमें अलग करना है चुकि मिट्टी पूरी ड्राई है पौधे देखिए पौधे पर भी कुछ असर पड़ा है इसका तो हमारा पौधा भी थोड़ा ड्राई हो गया है तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता दोस्तों आपको इस परक है फिर आगे सर्वाइब करना थोड़ा मुस्किल होता है तो इस परकार हमें से सारी मिट्टी इस रूट से बाहां निकाल लेंगे हलके हाथों से ओपर की भी मिट्टी चारो तरफ से हम निकाल लेंगे उसके बाद हम हलकी हलकी रूट की प्रूनिंग करेंगे तोस्तों मैं फिर से आपसे एक बार request करता हूँ कि अगर आप चैनल पे नए है और अभी तक वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और वेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने लिए वीडियो के राउंड में फैल चुकी थी जिनकी वज़े से इसमें ग्रोथ रुख गई थी क्योंकि अब मिट्टी में न्यूट्रियंट्स बचे नहीं थे जिसे रूट्स से ग्रहन करें और पौधे को पोसकत्तों की पूंड भरपूर मात्रा में मिल पाए तो इसलिए रिपॉर्टिंग जड़ों की रूट्स की प्रूणिंग आउस्चक हो जाता है एक समय के बाद गंबले से निकाल कर तो मुझे भी लगा कि अब इसमें काफी टाइम से लंबे समय से लगा हुआ है तो इसकी रूट्स प्रूणिंग और रिपॉर्टिंग करना आउस्चक है चुकि हम इस पौ रूट्स को फिर जगह मिलेगी स्पेस मिलेगी अपनी पौधों के लिए पोसकत्तों को कठा करने में पहुंचाने में लिए जो नीचे के रूट्स हैं जो हलके रूट्स हैं इन्हें हम प्रून कर देंगे किसी साथ प्रूनर की मदद से जो प्रूनर की हम जो नीचे देख अगर में एक्ष्टा जो रोपन च्रवाईप करना होता है और हम या फिर ब्लेक होी होई है उनको हम प्रून कर देंगे ये अनको अब हम इन्हें पौदे से अलग कर लेंगे और अलग करने के बाद इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे अब हम गंबले के तयारी करेंगे गंबले में मिट्टी बनाएंगे यह देखे जो मिट्टी हमारी है इसमें हमने नार्मल गार्डन सोयल लिया है 60% और 40% हमने ले लिया है काउडंग कमपोस्ट और हम इसमें कुछ नहीं मिलाएंगे थोड़ी मात्रा में हम इसमें हुमेक एसिड मिलाएंगे जो हमारे रूट्स को डेवलप करें कोकोपीट हमें इसमें नहीं मिलाना है बिल्कुल भी तो एक चमच हम इसमें एन्पी के मिला लेंगे इस पूरे 12 हिंच की गंबले की मिट्टी के लिए हम बना रहे है तो करीब एक चमच इसमें एन्पी के हम मिला लेंगे और एन्पी के साथ हम इसमें मिलाएंगे नेक्स्ट बोन मिल इसमें हम bone meal डालेंगे एक मुठी के करीब आसपास bone meal क्योंकि जो हम gover की खाट डाल रहे हैं उस मिट्टी में मिला रहे हैं उसके साथ हमें कुछ ये trace elements को बढ़ाने के लिए जो मित्र जीवाडू होते हैं उनको बढ़ाने के लिए हमें कुछ चीजें चाहिए होती है जिसमें ये तीसरा हम humic acid मिला रहे हैं और इन सब के साथ एक चीज जो मिट्टी में fungus ना पैदा करें fungus को पैदा ना होने दें हम fungicide powder, trichoderma मेरे पास है तो इसे भी मैं एक चमच इस पूरी मिट्टी में मिला लूँगा जिससे की roots में, new development में किसी भी तरह की कोई fungus की growth ना हो पाए roots damage ना हो तो ये चारों चीजें मिलाने के बाद हम मिट्टी को अच्छे से मिला लेंगे और मिला कि फिर हम उस गमले में भारेंगे इस मिट्टी को ये दोस्तों जो हमने चीजें अलग से मिलाई हैं इनका सिर्फ एक ही काम है कि ये मिट्टी को boost करें recharge करें हमने गोबर की खाद मिलाई हुई है उसके साथ ये humic acid इसलिए क्योंकि वो जड़ों को अच्छे से बढ़ाने में बहुत ही सहायक होती है तो ये सारी चीजें मिलाने के बाद अब हम देखिए गमला हमारा पुराना गमला है इसी गमले में हम फिर से मिट्टी डालेंगे तो जो drainage हो ले उसे हम बंद कर देंगे किसी ठीकरे की मदद से जो हमारा ठीकरा निकला था उसे ठीकरे से हम देखिए इसको बंद कर रहे है बंद करने के बाद दोस्तों हम इसमें मिट्टी भर लेंगे आधे गमले में हम मिट्टी भर लेंगे और मिट्टी भरने के बाद फिर उसमें हम पौधwriter को रखेंगे दोस्तों मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको कि गुलाब के लिए जो होता है वो sandy soil या काफी porous मिट्टी नहीं चाहिए होती गुलाब को थोड़ी hardy soil से इसको पसंद होती है पहाड़ों पहुगने वाला ज्यादा पौधा है तो इसलिए इसमें हम जो इसकी मिट्टी तयार करते हैं थोड़ी hard रहनी चाहिए बहुत ज़्यादा कोको पीट या सेंड मिलाके नहीं बनाते हैं तो उसमें इसकी ग्रोथ अच्छी होती है हो तो कैसी मिट्टी आप बनाओगे बहुत ही easy to grow पौधा है तो ग्रोथ ही हर जगे अपनी manage कर लेता है इसको मिल जाती ग्रोथ पर थोड़ी hard soil में ज़्यादा अच्छा ग्रोथ इस हाथों से प्रेस कर देंगे कि इसमें कोई भी एयर पॉट्स ना रह जाए अगर कोई दिक्कत तब होती है दोस्तों जब मिट्टी हम भरते हैं और रूट्स के पास एयर पॉट्स बन जाते हैं एयर बबल बन जाते हैं तो फिर रूट्स जो हैं grow नहीं कर पाती है अच्छे करते समय तो हम इसमें वाट्रिंग करेंगे अब यह हो गया है मिट्टी हमारी गुलाब लगके तयार हो गया है देखिए जो ग्राफ्टिंग पॉर्सन होता है हम किसी भी पॉद्धे का उसे हमें मिट्टी से करीब 1.5 इंच उपर रखना होता है तो मिट्टी में हमारा ग् मिट्टी हमने बनाई है तो पानी सतय पर थोड़ी टिकती है तो वेट करेंगे और पानी जब नीचे मिट्टी सोख लेगी तो दुबारा फिर से हम गमले को पूरी तरह से भर देंगे और भरने के बाद इसे हम डारेक्ट नई, इन डारेक्ट सनलाइट में मतलब रोशनी म भूप ना आती हो छाएदार प्लेस पे हम इसे रख देंगे करीब तीन दिन के लिए और तीन दिन बात फिर इसे हम डारेक्ट संलाइट में निकाल कर रख देंगे तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें वी जरूर दे हमें धन्यवाद